Hello friends, ACM Annapurna kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बुरानी रायता की रेसिपी। इसे biryaniraita भी कहा जाता है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, तो चलिए जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और हमेशा की तरह अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बुरानी रायता बनाने के लिए हम लोग एक पैन में तेल डालेंगे। तो तेल हम यहाँ पर जरा सा लेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे चॉप्ड किया हुआ Garlic. तो अब हम इसे लगातार चलाते जाएंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे तब तक चलाते जाएंगे जब तक कि इनका कलर चेंज ना हो। बुरानी रायता में जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है वो Garlic ही है। तो Garlic हम यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे और थोड़ी देर लगातार चलाने के बाद हम देखेंगे कि Garlic जो है वो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और पहले इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद दही डाल देंगे। तो दही यहाँ पर हम लोग आधा कप लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच काला नमक। अब सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम दही को अच्छे से फेंट लेंगे ताकि जो भी Garlic का फ्लेवर है बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। तो चार से पाँच मिनट तक हम अच्छे से फेंट लेंगे दही को और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये अब मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो बुरानी रायता जो है वो बनकर तैयार है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, लेकिन इसे आप अभी तुरंत नहीं खाइएगा। इसे कम से कम आधे घंटे के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजिएगा या फिर आप इसे फ्रिज में रख दीजिएगा ताकि जो भी Garlic का फ्लेवर है वो दही में अच्छे से आ जाए। तो इस रेसिपी को आप लोग एक बार घर पर ज़रूर बना करके देखिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। और ये लास्ट में हम इसे सजाने के लिए इसके ऊपर Garlic डाल देंगे। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो मिलती हूँ मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट रेसिपीज़ में। अभी के लिए bye bye friends, thank you for watching my video.